बिजेपी को वोट न देकर धोका आपने बिजेपी को नहीं दिया आपने धोका अपने बच्चों, परिवार और अपने देश को दिया है मैं सुरेज वारगो आज बहुत वक्त हो गया बोलने को अपने आपको रोक नहीं पाया क्योंकि ऐसा ही हुआ है इन पांच राज्यों में, जो मुझे बहुत मजबूर कर दिया है एक ऐसे हालात बन चुके हैं, अपने आपको एक राजस्तानी कहना भी शरम आ रहा है सरम से सर जुग गया हम हिंदुस्तानियों का, हम राजस्तानियों का, जो एक सच्चे और इमानदार नेता को हम पैचान नहीं पा रहे है हमारी माननी है परदान मंत्री नरेंदर मोदी, जिनका साथ हम सब ने छोड़ दिया है कुछ है मंदबुदी लोग जिनको नहीं पता है कि दरेंदर मोदी क्या है जिन लोगों को एक दुनिया में एक हसी का पत्र बना हुआ रहूल गांदी उसमें दुनिया को और हमारे हिंदुस्तान को भविश्य दिखता है हमारी हार नहीं है यह पूरे हिंदुस्तान के हिंदुत्व की और राष्ट की हार है हम सब की हार है यह एक दिन ऐसा आएगा जब हिंदुस्तान को पाकिस्तान में बदलने में वक्त नहीं लगेगा एक ऐसा दिन आएगा अगर आज आपका मन व्यतित और दुखी है तो यकीन मानियें आप सच्छे हिंदू है और मोदी जी जैसा इमानदार परधानमंतिरी भारत जैसा भष्टा जाई देश डिजर्वा नहीं करता इनको वही पुरानी खाओ और खाने दो वाली सरकार चाहिए मैं इन पांच राजों की हार से दुखी नहीं हूँ मैं दुखी हूँ हिंदूतों की हार से जिस रेली में जिस कांग्रेज की रेली में पाकिस्तान के ज़ंडे लहराये चाते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते हैं कितने सरम की बात है ये हम सब के लिए एक इमानदार नेता नरेंदर मोदी जो देश के लिए लड़ रहे हैं लोग उनका साथ छोड़ रहे हैं वो वक्त दूर नहीं है जब हिंदुस्तान में आपको अपने घर में डर के रहना पड़ेगा आपको डर लगेगा हर पल अपने अंतर आत्मा और अपने जहन से एक बार पूछ कर देखिए क्या राहुल गांदी नरेंदर मोदी जैसे काम कर सकते हैं हमारे हिंदुस्तान को वो पहचान दे सकते हैं जो हमारे माननी परदान मंत्री मोदी ने दी है जिन लोगों को राहुल गांदी में भविस से नजर आता है उन लोगों को मैं कुछ भी नहीं कहना चाता क्योंकि ऐसे लोगों के बारे में बात करना अपने टाइम को व्यत करना है एक ऐसा नेता जिसने पूरे ब्रहमांड में हमारी पहचान बना दी है हमारे हिंदूस्तान को विदेव सों में जाकर छोटी-छोटी बच्चों को पता है कि हमारे हिंदूस्तान का पर्धान मंत्री कौन है मोधी का इतना नाम है एक ऐसा प्रचंड एक ऐसा देवता जैसा आदमी है उस सब का लोग साथ चोड़ रहे हैं लोगों को पता नहीं है, ग्रामी निलाकों से वोटिंग करके जो लोग जाते हैं वोट देने के लिए उनको क्या पता नरेंदर मोधी कोन है और राहूल गांदी कोन है, कुछ अनभिग्ये लोगों की बातों में आकर वोट दे देते हैं, लेकिन अभी अभी देर नहीं हुई च्छै मेने के बाद बोलो खुद रोएंगे के एक ऐसा नेता खो दिया जो नहीं करना चीए था ऐसा एक ऐसा कदम उठा लिया कुछ भैकाव में आके कुछ लोगों की मनगड़त बातों में आके करज माफी को लेके बहुत से ऐसे दावे करते हैं कांग्रेस लेकिन किया आप तक कुछ भी नहीं है अब सोने से काम नहीं चलेगा हिंदू जाग जाओ और एक बार फिर से हमारी प्रतान मंतरी इंतरें दर्मोदी को लेकर आना है पुरे हिंदुस्तान में ऐलान कर दो मई में 2019 में जो चुना होते हैं उसमें मोदी जो को चिताना है